जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन से चार इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूंगा। सबसे पहली इंफॉर्मेशन है आपकी अक्टूबर की पेंशन को लेके। जी हां दोस्तों, आज बहुत से पेंशनर को अक्टूबर की पेंशन मिली है बयालीस परसेंट डीआर के साथ। जैसा कि आप पीछे मैसेज देख रहे हैं दोस्तों, ये रेलवे के पेंशनर हैं और जो नीचे है ये है डिफेंस के पेंशनर। एसबीआई की तरफ से मैसेज मिला है पेंशनर को कि उनकी अक्टूबर की पेंशन जारी हो गई। और दोस्तों ये पीएनबी का मैसेज है जिसमें पेंशनर लिखते हैं कि पीएनबी ने भी अक्टूबर की पेंशन दी है। जो ये पेंशन मिली है ये मिली है बयालीस परसेंट के हिसाब से। जैसा आपको पता है अभी तक डीआर का लेटर नहीं आया, तो हमारा जो arrear है चार महीने का वो भी डिले है, वो भी लेट है। मे बी दिवाली से पहले आपको मिल जाए। और जो बढ़ी हुई पेंशन है छियालीस परसेंट के हिसाब से वो आपको अगले महीने देखने को मिलेगी। स्पर्श की पेंशन आपको मिलेगी इकतीस अक्टूबर को। और भी जो पेंशनर है जिनको अभी तक नहीं मिली है बैंकों के द्वारा, उनको भी इकतीस अक्टूबर तक मिल जाएगी अक्टूबर की पेंशन, वो भी बयालीस परसेंट डीआर के साथ। तो हर एक पेंशनर को बयालीस परसेंट डीआर के साथ पेंशन मिलेगी अक्टूबर की। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों department of pension and pensioner welfare की तरफ से नेशनल यूनिटी डे मनाया जा रहा है इकतीस अक्टूबर को, जिसमें essay competition, quiz competition, national unity webinar, राष्ट्रीय एकता दिवस प्लेज यहां पे होगी। दोस्तों मैं इन्हें समझाना चाहूंगा कि जिस तरीके से आप नेशनल यूनिटी डे मना रहे हैं उसी के हिसाब से आप डीआर पे भी लेटर जल्दी से जल्दी निकालें, क्योंकि दोस्तों ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है department of pension and pension welfare की तरफ से। तो इस तरीके से जो पेंशनर का वेलफेयर है डीआर के बारे में वो भी निकाले जल्दी से जल्दी। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों एक पेंशनर लिखते हैं what type of biometric device required to submit LC in Sparsh, यानी किस तरीके का हम डिवाइस लें, मशीन लें बायोमेट्रिक की, जिससे हमारा life certificate सबमिट हो जाए स्पर्श पे। दोस्तों बहुत से डिवाइस आते हैं, मोर्फो का आता है और भी अदर कंपनी के डिवाइस आते हैं, मिंत्रा का आता है, उसके जरिए आप अपना life certificate सबमिट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों होता क्या है, स्पर्श पे कुछ टेक्निकली दिक्कतें चल रही हैं जिसकी वजह से जो मशीन है वो आपकी कनेक्ट ही नहीं हो पाती, जिसकी वजह से सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम हो रही है जब भी आप वो मशीन कनेक्ट कर रहे हैं। तो बेटर ये है कि आप, अ, फेस एप्लीकेशन के थ्रू आप अपना life certificate सबमिट कर दीजिए। उसमें फिंगरप्रिंट की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि काफी जो पेंशनर है वो ओल्ड एज के हैं, ज्यादा एज है, तो उनके फिंगरप्रिंट काम नहीं करती। तो बेटर ऑप्शन है कि आप फेस का यूज करके आप अपना life certificate सबमिट कर दीजिए। हाँ, जिनके पास मशीन है वो कर सकते हैं। दोस्तों अभी दिक्कत आ रही है टेक्निकली स्पर्श पे, जब आप मशीन कनेक्ट कर रहे हैं तो वो आ ही नहीं रही है, वहां पे ले ही नहीं रही है।
तो दोस्तों आप खरीद सकते हैं मशीन, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और भी पेंशनर का आप life certificate सबमिट कर सकते हैं अगर मशीन आ जाती है। वैसे अगर आपको सही लग रहा है मशीन के थ्रू तो वो ठीक है, नहीं तो आप फेस ऑथेंटिकेशन के थ्रू, फेस के थ्रू भी आप अपना life certificate सबमिट कर सकते हैं। फिर दोस्तों एक और इंफॉर्मेशन है, एक पूरी पीडीएफ है जिसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन है एडवाइजरी के रूप में पेंशनर के लिए, डिफेंस पेंशनर के लिए, उनकी स्पाउस के लिए, एनओके के लिए। दोस्तों काफी जबरदस्त इंफॉर्मेशन है, आप सारी चीजें इस पीडीएफ में पढ़ सकते हैं। तो ये पीडीएफ आप मेरे से ले सकते हैं, किस तरीके से आपको डेट ऑफ बर्थ में सुधार करना है, किस तरीके से आपको बच्चों की तिथि आपको सुधार करनी है अगर गलत चल रही है, आपको क्या करना है, सारी चीजें आपको इसमें मिल जाएंगी। तो आप ये इंफॉर्मेशन मेरे से ले सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी आपके लिए जो मैंने आपको समझाई। I hope सारी चीजें आप समझ गए होंगे। और भी कुछ पूछना हो तो नीचे आप comment कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.